नमस्कार, KhabroKaPanchnama में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं आपके लिए देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor Manish, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। पश्चिम बंगाल में जेपी नड्डा ने की एक मुट्ठी चावल अभियान की शुरुआत, ममता बनर्जी पर बोला हमला, बोले BJP का आना तय। Bihar में जेडीयू और BJP में घमासान जारी, मंत्रिमंडल विस्तार पर NDA में नहीं बन रही बात। किसानों पर राजनीति से बाज नहीं आ रहा विपक्ष, कृषि कानूनों के समर्थन में कांग्रेस करेगी 15 जनवरी को देश में राजभवनों का घेराव। दिल्ली एनसीआर में bird flu की दस्तक से दहशत का माहौल, मयूर विहार में 100 कौवों की मौत से मचा हड़कंप। ब्राजील के राष्ट्रपति ने पीएम मोदी को पत्र लिखकर लगाई मदद की गुहार, वैक्सीनेशन में देरी के बाद कोरोना वैक्सीन भेजने का किया अनुरोध। रुक करते हैं पहली बड़ी खबर का। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा अपने दौरे के लिए पश्चिम बंगाल पहुंचे। अब एक दिवसीय दौरे पर नड्डा ने पश्चिम बंगाल में एक मुट्ठी चावल अभियान की शुरुआत की। इस अभियान के तहत भारतीय जनता पार्टी बंगाल में करीब 73 लाख किसानों से door-to-door मुलाकात करेगी। इसके साथ ही नड्डा के दौरे में उमड़ी भीड़ देखकर उन्होंने कहा कि जन सैलाब देखकर ये साफ है कि ममता बनर्जी का जाना निश्चित है और BJP का आना तय। डॉक्टर मनीष, आखिर क्या है ये एक मुट्ठी चावल अभियान और इसके पीछे अब BJP की क्या रणनीति है बंगाल चुनाव को लेकर?
देखिए, ये दो धारी तलवार के जैसी एक योजना है भारतीय जनता पार्टी की। एक, 73 लाख किसानों से सीधे संपर्क करेगी भारतीय जनता पार्टी और इसमें जेपी नड्डा साहब का बहुत अहम रोल होने वाला है। वो ग्राम सभाएं करेंगे, मतलब गांव-गांव में जाकर 40,000 गांव में भारतीय जनता पार्टी अगले एक महीने के अंदर, आप ये समझ लीजिए कितना रैपिड फायर, इसको कह सकते हैं कि कैंपेनिंग का कारपेट बॉम्बिंग, 40,000 गांव में जाकर के भारतीय जनता पार्टी किसानों से बातचीत करेगी। एक तो जनसंपर्क का कार्यक्रम होगा और दूसरा कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ये जो किसान संगठन पूरे देश में एक माहौल बना रहे हैं, उसको एक करारा जवाब मिलेगा। अब ये प्रोग्राम क्या है? एक मुट्ठी अनाज हर गांववासी से, किसानों से, आदिवासियों से, गरीबों के घर से एक मुट्ठी चावल लिया जाएगा और आगे चल के उन्हीं जो जमा होगा उस गांव के अंदर भोज का कार्यक्रम होगा, मतलब एक कम्युनिटी भोज का जो है वहां पे कार्यक्रम होगा। इससे एक तो जनसंपर्क का काम हुआ और दूसरा भारतीय जनता पार्टी हर गांव में अपने संगठन को बनाने में कामयाब रहेगी। तो कहने का मतलब ये है कि BJP का जो इलेक्शन कैंपेन है वो अब धीरे-धीरे पीक पे पहुंचता चला जा रहा है और ये ममता बनर्जी और उनकी पार्टी के लिए अच्छे संदेश नहीं है।
बात करते हैं Bihar की। Bihar में BJP और जदयू के बीच घमासान लगातार जारी है। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर अभी भी पेच फंसा हुआ है। मुख्यमंत्री nitish kumar मंत्रिमंडल विस्तार नहीं होने के लिए इशारों ही इशारों में BJP को जिम्मेदार बता रहे हैं। हालांकि BJP के नेता मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर समाधान की बात कर रहे हैं, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर अब तक तस्वीर साफ नहीं होना राजग के लिए अच्छे संकेत नहीं माने जा रहे हैं। डॉक्टर मनीष, आखिर क्यों NDA की सरकार में यहाँ इस तरह के हालात पैदा हो रहे हैं? nitish kumar क्यों मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल विस्तार ना होने पर, अ, BJP को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं?
Bihar की जो सरकार है वो तलवार की धार पे चल रही है, क्योंकि मेजॉरिटी मार्क 122 का है और इनके पास कुल 125 विधायक हैं, चार-चार पार्टियां हैं और अब तक सिर्फ 15 मंत्रियों को शपथ दिलाया गया था, जिसमें से एक से इस्तीफा ले ले लिया गया, मतलब कुल मिलाकर के 14 मंत्री हैं। और मंत्री टोटल बनने कितने हैं तो छत्तीस, 36 मंत्री शपथ लेंगे। लेकिन ये कौन होंगे ये मंत्री, इस पे अब तक करार कोई हो ही नहीं पा रहा है। आज एक बैठक हुई, उस बैठक के बाद nitish kumar ने बताया कि ये तो अजीबोगरीब स्थिति है। मुख्यमंत्री खुद कह रहा है कि अब तक कैबिनेट के विस्तार के प्रोसेस में इतना वक्त कभी नहीं लगा, तो देरी क्यों हो रही है? तो इनके बयानों से ये बिल्कुल साफ लग रहा है कि nitish kumar BJP के ऊपर दोष मर रहे हैं कि उनके तरफ से कोई प्रपोजल नहीं आ रहा, कोई बातचीत नहीं हो रही। आज जो मीटिंग हुई उसमें कैबिनेट विस्तार के ऊपर BJP की तरफ से कुछ कहा ही नहीं गया। हम लोग मीटिंग में बैठे और जो हम लोग काम कर रहे हैं सिर्फ उसकी समीक्षा हम लोगों ने की और मामला यहीं पे ख़त्म हो गया। लेकिन दुविधा कुछ और भी है। दुविधा इस बात को लेकर के है कि कैबिनेट का विस्तार तो होना है, 36 मंत्री तो बनने हैं। अब चार जो पार्टियां हैं उनमें से एक जीतन राम मांझी की भी पार्टी है और एक और पार्टी है वीआईपी मुकेश सहनी की। अचानक से जीतन राम मांझी ने कहा कि भाई एक मंत्री तो हमें दे दिए हो, एक और चाहिए। मतलब गठबंधन के अंदर अभी इस बात पे एक राय नहीं है कि किस फॉर्मूले के तहत किस पार्टी को कितने मंत्री पद मिलेंगे। जीतन राम मांझी दबाव डाल रहे हैं कि हमें एक और मंत्री पद और एक एमएलसी का कोटा चाहिए। अब अगर इस तरह से बातचीत नहीं हो पाती है तो मसला जहां फंसा हुआ है वो ये फंसा हुआ है कि इनके पास कम से कम ये जो दोनों छोटी-छोटी पार्टियां हैं, आठ विधायक हैं इनके पास, और ये लोग और भी मंत्री पद की डिमांड कर रहे हैं। तो अभी मसला Bihar में सॉल्व नहीं हुआ है और इसलिए विपक्ष को भी, वहां आरजेडी को भी ये कहने का मौका मिल रहा है कि ये सरकार ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाएगी और मध्यवर्ती चुनाव होंगे, छः महीने के बाद ये सरकार अपने आप गिर जाएगी।
रुक करते हैं अगली खबर की ओर। नए कृषि कानूनों को लेकर किसान लगातार अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। सरकार से कई दौर की बातचीत के बाद भी अब तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया है। ऐसे में विपक्ष लगातार किसानों को बरगलाने का काम कर रहा है। अब किसान आंदोलन के समर्थन में Congress party देश भर में प्रदर्शन करेगी। इसी प्रदर्शन के तहत Congress party के कार्यकर्ता 15 जनवरी को सभी राज्यों के राजभवनों का घेराव करेंगे और किसानों के प्रदर्शन के प्रति अपना समर्थन जाहिर करेंगे। डॉक्टर मनीष, आखिर क्यों कांग्रेस इस तरह का प्रदर्शन कर रही है? क्यों किसानों को बरगलाने की कोशिश की जा रही है विपक्ष की तरफ से?
देखिए, ये अजीबोगरीब स्थिति है। किसान संगठन तो पहले ये कह रहे थे कि भाई किसी राजनीतिक दल को इसमें शामिल नहीं होने दिया जाएगा, ये ए पॉलिटिकल आंदोलन है, ये सिर्फ किसानों का आंदोलन है, हमें राजनीति से कुछ मतलब नहीं है। हालांकि वो झूठ बोल रहे थे, क्योंकि इसमें जितने भी नेता हैं ये सब किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी के कार्यकर्ता रहे हैं, ये चुनाव लड़ चुके हैं, कुछ लोग तो संसद के सदस्य भी रह चुके हैं और कई लोग अपनी जमानत भी जब्त करवा चुके हैं। लेकिन अब ये जो आज जो ये खबर आई है, इसमें सबसे बड़ा ट्विस्ट ये है कि Congress party के स्पोक्स पर्सन और सीनियर लीडर पीएल पुनिया साहब ने एएनआई को एक अजीबोगरीब बयान दिया। उन्होंने कहा कि ये जो हम पंद्रह तारीख को पूरे देश भर में आंदोलन करने वाले हैं, ये दरअसल Congress party अपने मन से नहीं कर रही, किसान संगठनों के न्योता के ऊपर, मतलब ये ये अब तक ये जो तमाशा कर रहे हैं किसान आंदोलन वाले, इनके कहने पे, इनके बुलावे पे, इनके न्योते पे ये लोग Congress party इस आंदोलन में दमखम के साथ शामिल होने जा रही है। अब इसकी दो वजह हैं। एक वजह यह है कि किसान संगठन जो अब तक पैंतालीस छियालीस दिन दिल्ली के चारों ओर बैठे हुए हैं, उनको ये लगने लग रहा है कि उनका दबाव सरकार पे असर नहीं कर रहा, वो आंदोलन कमज़ोर हो रहा है, लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं और ऐसे में किसी बड़ी पार्टी का साथ लेना ज़रूरी है और इसे एक ऐसा रूप दे देना है कि भारतीय जनता पार्टी के अलावा देश की तमाम विपक्षी पार्टियां इस कानून को निरस्त करना चाहती है। मतलब ये कि अब तक जिस तरीके से ये किसान आंदोलन चल रहा है, इसमें सिर्फ राजनीतिक कलाबाजी हो रही है, किसानों से इस आंदोलन का कोई मतलब साफ नजर नहीं आ रहा।
जी, रुक करते हैं अगली खबर का। देश भर में तेजी से फैल रहे bird flu ने अब दिल्ली एनसीआर में भी दस्तक दे दी है। दिल्ली के मयूर विहार में 100 से अधिक कौवे मरे हुए पाए गए हैं, जिसके बाद राज्य में हड़कंप मचा हुआ है। मामला संज्ञान में आते ही दिल्ली सरकार ने डॉक्टरों की एक टीम बनाकर इस घटना की जांच के आदेश दिए हैं। साथ ही सरकार इस मामले पर पैनी नजर बनाए हुए है। डॉक्टर मनीष, पहले ही कुछ राज्यों में bird flu को लेकर अलर्ट जारी हो चुका है और अब दिल्ली में भी इसने दस्तक दे दी है। आखिर किस तरह से दिल्ली सरकार इसको कंट्रोल करने में सक्षम है, क्या तैयारियां हैं दिल्ली सरकार की?
देखिए, आम आदमी पार्टी तो कहती है कि उनका जो चीफ मिनिस्टर है वो दुनिया का सबसे बेस्ट चीफ मिनिस्टर है, इससे बेहतर सरकार तो कुछ हुई नहीं। अब देखिए किस तरह की नकारेपन का इन लोगों ने नमूना दिया है। अब आज अचानक से arvind kejriwal अवतरित हुए, उन्होंने कह दिया कि भाई बाहर से कोई चिकन नहीं आएगा, कोई पक्षी नहीं आएगा, गाजीपुर को बंद किया जाएगा, दुकानों को बंद किया जाएगा, हम कमेटी बना रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं। अब आपने पूछा कि अचानक से केजरीवाल क्यों जागृत हो गए? जागृत इसलिए हो गए हैं, अब ये देखिए कब तक ये सोए हुए थे, किस तरीके से पिछले एक सप्ताह से सिर्फ मयूर विहार के उस पार्क में डेढ़ सौ से ढाई सौ कौवों की मौत हो चुकी है और ये आराम से सो रहे थे। इनकी चिंता पंजाब और किसान आंदोलन है, ये तमाशे में लगे हुए थे। और आप देखिए जो लिस्ट आई है द्वारका में, उत्तम नगर में, पिछले एक सप्ताह से लगातार कौवों की मौत हो रही है। छह सात राज्यों में, जैसे हिमाचल हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, महाराष्ट्र हो गया, केरल हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, यहाँ पे ऑलरेडी इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी गई है, बाकायदा टीम बना दी गई है। लेकिन ये हमारे दिल्ली के सबसे, दुनिया के सबसे बेहतरीन चीफ मिनिस्टर ये सोए हुए थे। इनको ये समझ भी नहीं आ रहा था कि मयूर विहार, और मयूर विहार तो आप ये समझ लीजिए ये वॉकिंग डिस्टेंस होगा मनीष सिसोदिया के घर से ये पार्क, वहां पे कौवों की मौत हो रही है, लेकिन ये सोए हुए थे और अचानक से ये जागृत हुए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि bird flu को लेकर दिल्ली सरकार की ये खामियां बिल्कुल साफ नजर आ रही है। दिल्ली में कई जगहों पे, कई पार्कों में लगातार कौवों की मौत हो रही है और अब जब ये जगह हैं तो अचानक से जो है मीडिया और सब जगह जो है ये साबित करने में जुट जाएंगे कि हम कितने अलर्ट हैं। सबसे शर्मनाक बात क्या है कि एक सप्ताह से कौवे मर रहे हैं और सरकार को, arvind kejriwal को ये पता तक नहीं है कि कौवों की मौत bird flu से हो रही है या नहीं हो रही है, क्योंकि अभी तक जो चेक करने के लिए जो भेजा गया है, जो डेड कौवे हैं, उनकी रिपोर्ट अब तक दिल्ली सरकार के पास नहीं आई है। मतलब ये सब कुछ अंधेरे में लाठी भांजने जैसी कार्रवाई हो रही है।
रुक करते हैं अगली खबर की ओर। भारत में बनी दो स्वदेशी वैक्सीन के आपात इस्तेमाल के लिए मंजूरी मिलने के बाद देश में जल्द कोविड टीकाकरण अभियान शुरू होने वाला है। इस बीच ब्राजील के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर मदद की गुहार लगाई है। उन्होंने अपने पत्र में जल्द से जल्द कोविड वैक्सीन भेजने का अनुरोध किया है। दुनिया में कोरोना से प्रभावित देशों की सूची में ब्राजील दूसरे स्थान पर है। ऐसे में ब्राजील में वैक्सीनेशन की शुरुआत ना हो पाने और देरी होने के कारण ब्राजील पर दबाव बढ़ता ही जा रहा है। तो डॉक्टर मनीष, जिस तरह से हम देख रहे हैं अभी तक भारत में भी टीकाकरण अभियान शुरू नहीं हुआ है, तो क्या भारत ब्राजील को वैक्सीन भेजने की पोजीशन में है?
अब देखिए कितनी तब्दीली आ गई है कि हिंदुस्तान के ऊपर दुनिया के अलग-अलग देशों की तरफ से ये आशा जताई जा रही है कि प्लीज़ हेल्प अस। ब्राज़ील में हम लोगों ने दवाइयाँ भी भेजी थी जब कोविड वहाँ पे स्टार्ट हुआ था, तो वहाँ से वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने साफ-साफ ये ऐलान किया था कि जो उन्होंने ट्वीट किया था, बहुत ही अच्छा ट्वीट था कि ये जो दवाइयाँ भारत से ब्राज़ील आ रही हैं वो ठीक उसी तरीके से है जिस तरीके से हनुमान जी ने संजीवनी वो लेकर के आए थे। तो ये एक तो अपेक्षा हिंदुस्तान से पूरी दुनिया को है। मैं आपको बता दूं कि 22 मुल्कों से इस तरह के रिक्वेस्ट आ चुके हैं। हम लोगों ने वहाँ पे टेस्टिंग भी की है और वहाँ पे इसके रिजल्ट्स भी अच्छे आए हैं। लेकिन जो चिट्ठी लिखी गई है प्रधानमंत्री मोदी को, उसमें साफ-साफ इस बात को लिखा गया है, ये गुजारिश की गई है कि आप अपने लोगों को टीकाकरण कर, कर दें और उसके बाद हमें सबसे पहले मदद करें। 20 लाख वैक्सीन की डिमांड की गई है और खुशखबरी ये है कि आज प्रधानमंत्री मोदी ने एक मीटिंग ली और ये तय हुआ कि 16 जनवरी से हिंदुस्तान में टीकाकरण शुरू होगा। फर्स्ट फेज में 3 करोड़ वैक्सीन्स दिए जाएंगे, 3 करोड़ लोगों को, और इसमें जो फ्रंट लाइन जो वॉरियर्स हैं उनको पहले दिया जाएगा और उसके बाद बाकी मुल्कों को भी मदद पहुंचाई जाएगी। एक जो सबसे बड़ा फर्क आया है जिसको लेकर के हर हिंदुस्तानी को गर्व होना चाहिए कि पूरी दुनिया की नज़र हिंदुस्तान के ऊपर है, खास करके Latin America, Africa, South Asia, West Asia, South East Asia के जो देश हैं वो भारत की तरफ एक टक लगा के देख रहे हैं कि हमारे पास वो कैपेबिलिटी है, वो कैपेसिटी है और हमने अब मैं आपको बता दूं, ये इसके लिए सरकार की तारीफ होनी चाहिए कि कोविड जिस समय चल रहा था उस दौरान ही ये सारी फैसिलिटीज़ हमने क्रिएट कर ली थी कि हम पूरी दुनिया को कैटर कर सकें। तो एक अच्छी बात है देश के लिए। और हिंदुस्तान में जिस तरीके से जो अभी सिस्टम बना लिया गया है, हर राज्य में हर मेन मेन जगहों पे वो ड्राई रन हो चुका है, तो हिंदुस्तान को चार पाँच सप्ताह से ज़्यादा नहीं लगेगा पूरे देश को बाकायदा वैक्सीनेट करने में। और उसके बाद अगर हम पूरी दुनिया के लिए एक संजीवनी लेकर पहुंचते हैं तो हिंदुस्तान का स्टेटस पूरी दुनिया में कई गुना ज़्यादा बेहतर हो जाएगा।
जी डॉक्टर मनीष, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
KhabroKaPanchnama में आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।